आइए दोस्तों अगले सवाल पे चलते हैं। An amount was lent for two years at the rate of twenty percent per annum compounding annually. Had the compounding been done half yearly, the interest would have increased by 241. What was the amount lent? 10,000, 12,000 या 20,000 या 24,000? तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक अमाउंट थी जिसको उधार पे दिया गया है दो साल के लिए, कितने रेट से? ट्वेंटी परसेंट पर एनम की रेट से, ठीक है। अगर उसी की compounding half yearly की गई होती तो उसका इंटरेस्ट कितना हो जाता, इंक्रीज हो जाता टू फोर्टी वन, ठीक है। तो हमें बताना है कि कितना अमाउंट उसने दिया था उधार पे। तो आइए इसको करते हैं। पहले हम ईयरली इंटरेस्ट निकाल लें तो कुछ अमाउंट मान के और फिर हाफ ईयरली निकाल लेते हैं। आइए कैसे करेंगे, तो यहाँ पे देखिए मैं मान लेता हूँ कि हंड्रेड प्रिंसिपल अमाउंट इसने उधार पे दिया है, ठीक है, मानने वाली बात है। यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ इसने दिया। अभी इसने फर्स्ट ईयर में कितना मिला होगा इसको, ट्वेंटी परसेंट के रेट से, तो हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट आप निकालेंगे तो कितना होता है, ट्वेंटी। तो कितना ऐड करेंगे इसमें, ट्वेंटी। तो आपका क्या होगा, पहले साल में इसको कितना अमाउंट हो गया, वन ट्वेंटी, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट निकाला हंड्रेड का और ऐड कर दिया तो वन ट्वेंटी इसको पहले साल में मिला। दूसरे साल में क्या हुआ, फिर ट्वेंटी परसेंट निकालेंगे इसका तो कितना होगा, ट्वेंटी फोर और ऐड होगा, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट निकालेंगे तो कितना होगा, टू से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो one twenty plus twenty four कितना हुआ, वन फोर्टी फोर आपको इधर मिल गया। वन फोर्टी फोर यहाँ पे फाइनल अमाउंट मिल गया। ये आपका ईयरली, जब आपकी compounding ईयरली हो रही है ट्वेंटी परसेंट के रेट से, ठीक है, तब की बात कह रहा हूँ मैं। ईयरली मीन्स आपको ट्वेंटी परसेंट एक साल में दे रहा है, ठीक है। उसी तरीके से अब ये बोल रहा था कि हाफ ईयरली कर देंगे तो क्या होगा, तो जब हाफ ईयरली करेगा तो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट भी क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, क्योंकि हाफ ईयरली मीन्स कितना, छः मंथ के लिए, पूरे साल में बीस परसेंट दे रहा है तो छः मंथ में अगर compounding करेगा तो क्या करेगा, टेन परसेंट निकाल के इसको ऐड कर देगा। तो यहाँ पे हम टेन परसेंट के हिसाब से निकालते हैं, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, छः छः मंथ के हम कितने होंगे इसमें, दो साल की बात हो रही है तो चार एरोज होंगे, ठीक है। छः महीने का, छः महीने का, छः महीने का, छः महीने का, मीन्स ये एक साल का यहाँ तक और दूसरे साल का यहाँ तक। तो पहले हम छः महीने का तो पहले निकालें, है ना, बाद में तो देखी जाएगी। तो यहाँ पे देखिए प्रिंसिपल जो मैंने माना था आपको यहाँ पे वही मानना पड़ेगा हंड्रेड हाफ ईयरली में भी। तो छः महीने पे इसको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट हो गया, आधा, तो टेन परसेंट नहीं मिलेगा तो कितना हो गया, एक सौ दस। वैसे ये वैल्यूज़ आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। टेन परसेंट अगर आप हंड्रेड पे निकालते हैं तीन टाइम तो क्या वैल्यूज़ आती है, नहीं फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। तो पहले साल, पहले छः महीने पे आपको टेन परसेंट मिला तो एक सौ दस मिलेगा। एक सौ दस का फिर टेन परसेंट आप निकालेंगे तो कितना होगा, ग्यारह होगा। तो one hundred ten plus eleven कितना हुआ? वन ट्वेंटी वन उसी तरीके से आप इसका टेन परसेंट निकालेंगे तो कितना मिलेगा आपको? वन थर्टी थ्री पॉइंट वन ठीक है? वन ट्वेंटी वन का टेन परसेंट बढ़ाएँगे तो one thirty three point one twelve point one बढ़ा, ठीक है? अब उसी तरीके से आपको यहाँ पे वन थर्टी थ्री पॉइंट वन का टेन परसेंट निकालना है तो कितना मिला? थर्टीन पॉइंट थ्री वन इसको ऐड कर लेंगे इसमें तो कितना आ गया? One forty six point four one ठीक है? तो ये आपको दो साल के कंप्लीट होने पे आपको इतना मिल रहा है 146.41 और आप देखिए यहाँ पे कितना मिल रहा था? 144 तो आप देख सकते हैं कि हाफ़ ईयरली जब भी compounding होती है तो आपको रेट क्या होगा? भले ही आधा हो जाता है, लेकिन अमाउंट आपको कितना है? ज़्यादा मिल रही है। ठीक है? आप देख सकते हैं यहाँ पे। ये तो फिर भी हंड्रेड अमाउंट है। अगर आप ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ज़्यादा डिफरेंस मिलता है। ठीक है? तो आप देख सकते हैं ये कम मिल रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे हम देखिए, यहाँ पे आपको क्या ना मिल रहा है? इंक्रीज बाय टू फोर्टी वन यहाँ पे देखिए कितने का इंक्रीज आया वो देखते हैं। ठीक है? तो डिफरेंस निकाल लेते हैं। सी आई हाफ़ ईयरली कितना हो गया हमारा? One forty six point four one minus one forty four ठीक है? आप डायरेक्ट इसको माइनस कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे सेम वैल्यूज़ है हंड्रेड हंड्रेड नहीं तो आप इसको पहले यहाँ से सी आई भी निकाल सकते हैं forty six point four one निकलेगा इसमें सी आई ठीक है one forty six point four one minus hundred और यहाँ पे आपका कितना होगा one forty four minus hundred तो यहाँ पे आपकी वैल्यू क्या होगी forty four forty four forty six point four one ठीक है डायरेक्ट आप इसको जब आपका प्रिंसिपल सेम है तो डायरेक्ट आप इसको माइनस कर लीजिए तो आपको सी आई का डिफरेंस भी वही मिलेगा। तो one forty six point four one half yearly वाले का अमाउंट है और ईयरली वाले का अमाउंट है वन फोर्टी फोर अब दोनों का देखिए टू पॉइंट फोर वन तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या है प्रॉफिट जो इसको हो रहा है two point four one hundred मानने से। तो अब टू फोर्टी वन है तो हमारी अब यूनिट कंपैरिजन करते हैं, ठीक है? तो टू पॉइंट फोर वन हमारा बराबर हो रहा है टू फोर्टी वन के क्वेश्चन के, ठीक है? क्योंकि हमने जो हंड्रेड मान के निकाला तो टू पॉइंट फोर वन आया है, लेकिन क्वेश्चन वालों को टू फोर्टी वन आया। तो आप एक यूनिट की वैल्यू निकाल लीजिए या सीधा हंड्रेड यूनिट की। तो पहले हम एक यूनिट की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आएगा? टू फोर्टी वन को आप टू पॉइंट फोर वन से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा? हंड्रेड आएगा। तो ये हमारी एक यूनिट की वैल्यू आ गई। हमने माना कितना है? हंड्रेड यूनिट्स माना है। तो हंड्रेड यूनिट्स कितने के बराबर हो जाएगी? हंड्रेड मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना हो जाएगा? टेन थाउज़ेंड, ऑप्शन ए। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि आपको यूनिट यहाँ पे आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि ये इक्वेट क्यों करते हैं। हम इक्वेट इसलिए करते हैं ताकि हम रिलेशन निकाल सकें कि कितने टाइम्स हमको प्रिंसिपल मानना था। तो आप देख सकते हैं कि हंड्रेड टाइम्स या टू फोर्टी वन, तो हमें प्रिंसिपल भी हंड्रेड टाइम्स मानते तो हमारे जो ये आंसर होता टू फोर्टी वन आता। ठीक है, तो ये होता है इसका लॉजिक। आइए इसको दूसरे मेथड से भी कर लेते। दूसरा मेथड क्या है? फॉर्मूला।
तो C I half yearly minus C I yearly की बात हो रही है, जिसमें आपको बोला है टू फोर्टी वन मिल रहा है। तो सी आई हाफ़ ईयरली का फॉर्मूला क्या होता है? One plus R by two upon hundred to the power of four, क्योंकि नंबर ऑफ़ साइकिल्स क्या है? फोर, और रेट क्या हो जाता है? आधा। तो इसलिए आपका नंबर ऑफ़ साइकिल्स क्या है? फोर, मीन्स टाइम पीरियड, ठीक है। तो नंबर ऑफ़ साइकिल्स फोर है और रेट क्या है? आधा, ट्वेंटी परसेंट का आधा हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया आपका सी आई हाफ ईयरली और ये हो गया आपका सी आई ईयरली। तो minus P one plus R upon hundred to the power of two minus P. Time period two है, टू ईयर्स की बात हो रही है। तब इसको हम पी से पी तो ऐसे ही कैंसिल हो जाएगा ब्रैकेट खुलती, ठीक है, माइनस पी प्लस पी हो जाएगा तो ये वैसे ही कैंसिल हो जाएगा। आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, रेट हमने यहाँ पे ट्वेंटी डाल के टेन आ गया हमारा ten upon hundred to the power of four minus P into यहाँ rate twenty upon hundred to the power of two. इसको फर्दर सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ पे आपका आ गया इलेवन अपॉन टेन का to the power of four और यहाँ पे आपका आ गया twelve upon ten to the power of two, ठीक है। आप इसको फर्दर और भी सॉल्व कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे बेस में अगर आप टेन रखेंगे तो आपको एलसीएम लेने में ईजी रहेगा, नहीं तो आप फिर उसको मल्टीप्लाई करने में लग जाएँगे, है ना। तो इसलिए आपको नीचे वैल्यूज़ हमेशा देखनी है कि थोड़ा सा सेम रहे। जैसे यहाँ पे ten to the power of four है नीचे, है ना, हंड्रेड, तो यहाँ पे भी हंड्रेड है, तो आपको एक वैल्यूज़ रखनी है नीचे ताकि आप एलसीएम इजीली रख सकें। यहाँ पे देखिए दोनों का डिफरेंस टू फोर्टी वन दिया है, तो इस टू फोर्टी वन मैंने यहाँ लिख दिया है। अब इसको आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको ये वन फोर सिक्स फोर वन होता है इलेवन का पावर फोर और टेन का पावर फोर बताने की ज़रूरत नहीं है कि टेन थाउजेंड होता है। ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर होता है और टेन का स्क्वायर हंड्रेड। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जीरो जीरो वैल्यूज़ है तो आपको एलसीएम लेने में दिक्कत नहीं होगी। अब एलसीएम लेंगे तो आपका क्या होगा, यहाँ पे दो जीरो ऊपर ऐड हो जाएँगे वन फोर्टी फोर के साथ, ठीक है। तो यहाँ एलसीएम मैंने ले लिया टेन थाउजेंड को, तो one four six four one P minus one four four double zero P, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका यहाँ पे टू फोर्टी वन ऊपर आएगा, टू फोर्टी वन पी, यहाँ पे दोनों का डिफरेंस टू फोर्टी वन पी, जो कि टू फोर्टी वन से टू फोर्टी वन कैंसिल हो जाएगा और ये टेन थाउजेंड इस तरफ चला जाएगा, तो आपका P is equal to ten thousand option A आ जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.